Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में संगम साहित्य के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि हमने संगम काल के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और संगम काल के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, और ये वीडियो है ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं संगम साहित्य क्या था। संगम शब्द का अर्थ। संगम शब्द का अर्थ है संघ, परिषद, गोष्ठी अथवा संस्थान। संगम तमिल कवियों, विद्वानों, आचार्यों, ज्योतिषियों एवं बुद्धिजीवियों की एक परिषद थी। तमिल भाषा में लिखे गए प्राचीन साहित्य को ही संगम साहित्य कहा जाता है। सर्वप्रथम इन परिषदों का आयोजन पाण्ड्य राजाओं के राजकीय संरक्षण में किया गया। संगम का महत्वपूर्ण कार्य होता था उन कवियों व लेखकों की रचनाओं का अवलोकन करना जो अपनी रचनाओं को प्रकाशित करवाना चाहते थे। परिषद अथवा संगम की संस्तुति के उपरांत ही वह रचना प्रकाशित हो पाती थी। प्राप्त साक्ष्यों के आधार पर यह निष्कर्ष निकलता है कि इस प्रकार की तीन परिषदों का आयोजन पाण्ड्य शासकों के संरक्षण में किया गया। मदुरा मंडल अथवा सम्मेलन में तमिल कवियों के सम्मेलन की चर्चा है। इसका प्रथम उल्लेख इरैयनार अगपोरुल, जो आठवीं शताब्दी का था, के विवरण से प्राप्त होता है। तमिल परंपरा से तीन साहित्यिक परिषदों का विवरण मिलता है। वे पाण्ड्य राजाओं की राजधानी में आयोजित की गई थी। तीन संगम निम्नलिखित है। प्रथम संगम यह मदुरै में आयोजित हुआ था। आचार्य अगस्त्य ने इसकी अध्यक्षता की। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि प्रथम संगम कहाँ हुआ था? मदुरै में, और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? अगस्त्य ने। अगस्त्य ऋषि को ही दक्षिण भारत में आर्य संस्कृति का के, प्र, के प्रसार का श्रेय दिया जा गया है। तमिल भाषा में प्रथम ग्रंथ के प्रणेता भी इन्हें ही माना गया है। माना जाता है कि प्रथम संगम में देवताओं और ऋषियों ने भाग लिया था, किंतु प्रथम संगम की सभी रचनाएं विनष्ट हो गई। दूसरा संगम यह कवतापुरम या कपाटपुरम में आयोजित हुआ। इसके अध्यक्ष अध्यक्ष अगस्त्य और तोलकाप्पियम हुए। इसकी भी सभी रचनाएं विनष्ट हो गई, केवल एक तमिल व्याकरण तोलकाप्पियम बचा रहा है।
तीसरा संगम, यह मदुरै में आयोजित हुआ। नकीर्र ने इसकी अध्यक्षता की। तीसरे संगम में रचित साहित्य आठ संग्रह ग्रंथों में संकलित है। इन्हें एत्तु तोगई कहते हैं। आठ ग्रंथों के नाम इस प्रकार से हैं। एत्तु तोगइयों के नाम इस प्रकार से हैं, देखिएगा। नणिनई प्रेम पर 400 छोटी कविताएं हैं। करुण थोके प्रेम पर 400 कविताएं हैं। एन गुरुनूर किलार द्वारा रचित प्रेम पर 500 कविताएं हैं। पद्दितु पत्तू चेर राजाओं की प्रशंसा में आठ कविताएं हैं। परिपादल देवताओं की प्रशंसा में 20 कविताएं हैं। करितोगई 150 कविताएं हैं। अहनानूरु रुद्र शर्मन द्वारा रचित 400 कविताएं हैं। पुरनानूरु राजा की स्तुति में 400 कविताएं हैं। ठीक है, उपयुक्त आठ ग्रंथ एवं दस ग्राम्य गीत मेल कनकू के नाम से जाने जाते हैं। यह दस ग्राम्य गीत पत्तू पत्तू में संकलित है। मेल कनकू आख्यानात्मक साहित्य को कहा गया है। इन रचनाओं के वर्गीकरण के कई आधार हैं। रचनाओं के वर्गीकरण का एक आधार है कि इसका विभाजन अगम और पूरम में हुआ है। अगम प्रेम संबंधी, पूरम बाह्य राजाओं की प्रशंसा संबंधित इनके विभाजन का दूसरा आधार भी है और यह विभाजन क्षेत्र के अनुसार भी किया गया है। संपूर्ण साहित्य को पांच तिनई अर्थात क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, जो इस प्रकार से हैं। कुरुंजी अर्थात पर्वत, विवाह से पूर्व के प्रेम तथा पशुओं के आक्रमण से संबंधित कविताओं के लिए है। इसमें अर्थव्यवस्था का आधार आखेट और संग्रहण था। यह जाति समुदाय करवर और बेलट के लिए थी। पलय, पलई अर्थात निर्जल स्थल। ये प्रेमियों के दीर्घकालीन विरह तथा ग्रामीण पक्ष को नष्ट करने वाली कविता के लिए था। इसमें आर्थिक गतिविधि आखेट और डकैती थी। जाति एनियर और मरवर इसके सामुदायिक पक्ष थे। मुलय, मुलई अर्थात जंगल। जंगल प्रेमियों के अल्पकालीन वियोग के लिए तथा आक्रमण की साहसिक यात्रा के लिए मुलय होता था। इसकी आर्थिक गतिविधि पशुपालन, झूम की खेती से संबंधित थी। जाति और समुदाय चरवाहा, आयर और इटेर आदि थे। मरुदम कृषि के लिए जूते मैदान। यह विवाह के बाद के प्रेम अथवा वेश्याओं के कपट व्यवहार के लिए होता था। इसकी आर्थिक गतिविधि कृषि एवं उससे संबंधित पक्ष थे। इससे जुड़ी जाति उसवर और वेलार थी। नेतल समुद्र तट। यह मत्स्य जीवियों के पत्नी वियोग तथा स्थायी युद्ध के लिए होता था। इसकी आर्थिक गतिविधि थे मछली पकड़ना, मोती निकालना और नमक बनाना। किल कनकू इनमें 18 लघु ग्रंथ है। तमिल साहित्य की दूसरी तरह में आर्य प्रभाव बहुत अधिक मात्रा में दृष्टिगोचर होता है। जैन प्रभाव की प्रधानता व्याप्त है। यह साहित्य नीतियुक्त है। इसमें दो ग्रंथ तिरुक्कुराल और नलदियार महत्वपूर्ण हैं। तिरुक्कुराल को तमिल साहित्य का बाइबिल कहा गया है। किलकनकु साहित्य उपदेशात्मक साहित्य को कहा गया है। तीसरे प्रकार का साहित्य महाकाव्य था। तीन महाकाव्यों की रचना हुई। प्रथम महाकाव्य का प्रथम ग्रंथ शिल्पाधिकारम है। इस रचना को तमिल जनता का राष्ट्रीय काव्य माना गया है। शिल्पाधिकारम में श्रीलंका के शासक गजबाहु की भी चर्चा की गई है। माना जाता है कि वह उस समय उपस्थित था जिस समय सेन गुट्टोवन के द्वारा कन्नगी के लिए एक मंदिर स्थापित किया जा रहा था। शिल्पाधिकारम का अर्थ होता है नूपुर की कहानी। इसकी रचना इलगो अदिर्गल द्वारा की गई, जो चेर शासक सेन गुट्टवन का छोटा भाई था। इस ग्रंथ का कथानक पुहार कावेरी पत्तनम के व्यापारी कोवलन पर आधारित है। कोवलन का विवाह कन्नगी से हुआ था। बाद में कोवलन की भेंट माधवी नामक एक वेश्या से हुई थी। माधवी के प्रेम में कोवलन कन्नगी को भूल जाता है। अपनी संपूर्ण संपत्ति लुटाने के बाद जब उसे होश आता है तब वह अपनी पत्नी के पास लौट जाता है। कन्नगी उसे अपना एक नूपुर देती है, जिसे बेचकर वे दोनों व्यापार की इच्छा से मदुरा आते आते हैं। वैसा ही एक नूपुर मदुरा की रानी का भी खो जाता है तथा कोवलन को झूठे आरोप में मृत्युदंड दे दिया जाता है। बाद में कन्नगी के श्राप से पूरी नगरी भस्म हो जाती है। कन्नगी मरणोपरांत पुनः स्वर्ग में कोवलन से मिल जाती है। दूसरा महाकाव्य है मणिमेखलई। इसकी रचना मदुरा के एक अनाज व्यापारी स्रोत वैस्नर ने की थी। यह एक बौद्ध था। मणिमेखलाई की नायिका शिल्पाधिकारम के नायक कोवलन की वेश्या प्रेमिका माधवी से उत्पन्न पुत्री मणिमेखलाई है। माधवी कोवलन की मृत्यु पर का समाचार सुनकर बौद्ध बन जाती है। उधर राजकुमार उदयन द्वारा मणिमेखलाई अपने सतीत्व की रक्षा करती है। बाद में वह भी अपनी माँ के कहने पर बौद्ध भिक्षुणी बन जाती है। तीसरा महाकाव्य है जीवक चिंतामणि। इसका लेखक तिरुतकदेवर है। इसमें जीवक जैसे योद्धा के अद्भुत कार्य का वर्णन किया गया है, किंतु अंत में वह जैन धर्म ग्रहण कर लेता है। शिल्पाधिकारम और मणिमेखलई बौद्ध धर्म से प्रभावित है तथा जीवक चिंतामणि जैन धर्म से संबंधित है। तो देखिएगा, ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो को बार बार देखें और इसी प्रकार से आपको और भी हमारे YouTube channel India old age पे वीडियो मिलेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old ages.